जय हिंद जी गंगा क्लास में आपका स्वागत है। आइए आज हम लोग हिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव क्लास करेंगे। हिस्ट्री का जो ऑब्जेक्टिव क्लास होगा ये आज पहला चैप्टर होगा और जिसमें हम लोग यूरोप में राष्ट्रवाद के जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं उन सबको हम लोग यहाँ पे क्लियर करते जाएंगे। ये जो सेशन है हम आपको बताते चले, इस सेशन में आपको आंसर भी सामने नजर आएगा, फिर भी हम डिस्कस कराते हैं क्योंकि यहाँ पे इस बैच का टारगेट है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव याद कराया जा सके, क्योंकि हम लोग का टारगेट है कि कम से कम आपका मैट्रिक में 85% के आसपास नंबर आए। इसीलिए याद रखिएगा ये सेशन चलाया जा रहा है जहां पे आपको पूरे गाइड का जितना भी ऑब्जेक्टिव है वो सारा डिस्कस करके आपको याद कराया जा रहा है। जितना ज़्यादा आपको ऑब्जेक्टिव याद होगा समझिएगा उतना ही आसान हो जाएगा आपका एग्जाम देना। इसीलिए ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक बने रहिएगा। लगभग 70 के आसपास ऑब्जेक्टिव है जो मस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए अगर एक बार आप अच्छे ध्यान से अगर पूरा का पूरा सेशन देख लीजिएगा ना तो कम से कम आपको 50 से 60 ऑब्जेक्टिव याद हो जाएगा। इसलिए ये पूरा सेशन इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक बने रहिएगा और पूरा का पूरा क्लास कीजिएगा। पहला प्रश्न की अगर तरफ बढ़े बढ़े तो देखिएगा पहला प्रश्न क्या कर रहा है, यंग यूरोप की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा यंग यूरोप की स्थापना जो थी अठारह उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1928 ईस्वी में यंग यूरोप की स्थापना हुई थी। फिर कहता है कि यंग इटली की स्थापना किसने की? याद रखिएगा यंग इटली की स्थापना मेजिनी के द्वारा किया गया था। मेजिनी जो था उसने यंग इटली नामक क्या किया था, यानी यंग इटली जो थी उसकी संस्था का उसने स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है यंग यूरोप की स्थापना जो था वो किसने किया था, या क्वेश्चन पूछ देगा कि यंग यूरोप का संस्थापक कौन था, तो उस कंडीशन में आंसर होगा मेजिनी। याद रखिएगा मेजिनी जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट पर्सन है। जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि इसने मेजिनी ने दो सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको नजर आ रहा होगा, यंग इटली की भी स्थापना और यंग यूरोप की भी स्थापना, दोनों जो था वो किसके नाम है? तो याद रखिएगा मेजिनी के नाम है कि दोनों की स्थापना किसने की है, मेजिनी ने किया है। आगे बढ़ते हैं, चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे और चौथा प्रश्न जो है वो देखिएगा कह रहा है कि इटली में राष्ट्रवाद का जन्मदाता कौन था? तो याद रखिएगा इटली में राष्ट्रवाद का जन्म जन्म जन्मदाता जो था वो था नेपोलियन। कौन था? नेपोलियन। अब याद रखिएगा भारत में भी राष्ट्रवाद जो चैप्टर है वो हम लोग को पढ़ना है, वहां पे भी हम आपसे पूछेंगे कि भारत में राष्ट्रवाद का जो जन्मदाता था कौन था, लेकिन वो जब आएगा चौथा चैप्टर तब। यहाँ पे आपको याद रखना है कि इटली में राष्ट्रवाद का जो जन्मदाता था वो कौन था, तो नेपोलियन जो था वो याद रखिएगा इटली में राष्ट्रवाद का जन्मदाता था। अगला क्वेश्चन है कि इटली के एकीकरण का मसीहा कौन था, तो याद रखिएगा मेजिनी।
इटली के एकीकरण का जो मसीहा था वो कौन था? मेजनी था। एकीकरण का मतलब होता है कि टुकड़ों टुकड़ों में जब बढ़ जाता है वो सबको सम्मिलित कर कर एक भूभाग बनाना जो होता है वही एकीकरण कहलाता है। तो इटली का जो एकीकरण का मसीहा जिसको माना गया है वो कौन है? मेजनी है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इटली के एकीकरण की तलवार कौन था? तो तलवार जो है वो याद रखिएगा गैरीबाल्डी था। हमेशा गैरीबाल्डी जो था लड़ाई के चक्कर में रहता था, कई युद्ध भी किया था, इसलिए याद रखिएगा कि इटली के एकीकरण का तलवार कौन था? गैरीबाल्डी। और मसीहा कौन था? मेजिनी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब छह नंबर से आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात से लेके अब नौ तक देखेंगे। सात नंबर क्वेश्चन जो कह रहा है कि इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? आपको मालूम होना चाहिए कि इटली और जर्मनी जो है वो वर्तमान में क्या है? यूरोप महादेश में आते हैं। आप लोग कमेंट्स करके बताइए हमको कि महादेश की संख्या कितनी है। सभी लोग कमेंट्स करके बताएंगे कि महादेश की संख्या कितनी है, जरा कमेंट्स करके सभी लोग हमको बता दीजिएगा। अब आइए अगला प्रश्न जो है वो कह रहा है कि जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? तो याद रखिएगा जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क जो था उसकी भूमिका सबसे अहम थी, इसलिए याद रखिएगा कि जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? बिस्मार्क जो था वो उत्तरदायी था। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जर्मनी के एकीकरण का प्रमुख वास्तुकार कौन था? तो वो भी कौन था? बिस्मार्क। अब जब भी आएगा ना जर्मनी का एकीकरण से संबंधित तो आप तुरंत याद रखिएगा कि बिस्मार्क जो था वो जर्मनी के लिए बहुत कुछ किया और उसी का then है कि जर्मनी का एकीकरण हो सका। तो इसलिए याद रखिएगा कि अगर पूछेगा कि जर्मनी का एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था तो भी बिस्मार्क। जर्मनी के एकीकरण का प्रमुख वास्तुकार कौन था तो तभी क्या होगा? याद रखिएगा बिस्मार्क होगा। अब आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर नौ से लेकर या दस से लेकर बारह तक आप देखेंगे। तीन प्रश्न एक बार में हम लोग कर रहे हैं। चलिए दस नंबर कह रहा है इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध कौन सा देश था? तो याद रखिएगा ऑस्ट्रिया। ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है कि इटली और जर्मनी के एकीकरण की बाधा कौन था या इसके बीच की क्या बाधाएं थी? तो याद रखिएगा ऑस्ट्रिया जो था वो इटली और जर्मनी के एकीकरण का विरोधी देश था या विरोध देश था, या समझिए कि उनके बीच का ये बहुत बड़ा बाधा था। याद रखिए ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रिया में अंतर है, यहाँ पे ऑस्ट्रिया का जिक्र कर रहा है, गलती से भी आप ऑस्ट्रेलिया नहीं समझिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इटली के एकीकरण में कौन निम्नलिखित में से किसका संबंध नहीं है? याद रखिएगा इटली के एकीकरण में निम्नलिखित में किनका संबंध नहीं है? तो आपको मालूम होना चाहिए कि अभी जस्ट पहले थोड़ा सा पढ़ें कि जर्मनी का एकीकरण जो है वो बिस्मार्क के का then है। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि बिस्मार्क जब जर्मनी में था तो इटली में इसकी क्या काम है? तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सीधे दिख रहा है कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा यानी बिस्मार्क जो है वो इटली के लिए कुछ नहीं किया, वो किसके लिए किया है? तो जर्मनी के लिए किया है। तो यहाँ पे इटली का जो एकीकरण है उसमें तीन लोग बहुत महत्वपूर्ण रहे, कौन कौन?
मेजिनी याद रखिएगा, गैरीबाल्डी और काउंट काउर जो था, ये तीन आदमी जो थे इंपॉर्टेंट थे किसके एकीकरण के लिए? इटली के एकीकरण के लिए। और बिस्मार्क कहाँ के लिए था? जर्मनी के लिए था, इसलिए यहाँ पे बिस्मार्क आंसर होगा। और बारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण था। तो फ्रांस की क्रांति जो हुई थी ना, आपको मालूम होना चाहिए कि वहां का शासन व्यवस्था तो जो था ना वो एकदम लचर हो चुका, जो मन कर रहा था वही राजा जो था वहां का जो शासक था वही कर रहा था, जिसकी वजह से जनता वहां की क्या हो चुकी थी, परेशान हो चुकी थी। यानी जिसको हम लोग अपने आम भाषा में कहते हैं निरंकुश शासन, यानी जिसके ऊपर कोई भी क्या हो पाबंदी नहीं होती है, उसको हम लोग निरंकुश शासन कहते हैं। तो याद रखिएगा फ्रांस की क्रांति का प्रमुख कारण जो था वो वहां का निरंकुश शासन था, यानी शासन जो करने वाले थे उनके ऊपर कोई पाबंदी नहीं थी, वो एकदम निर्भीक होकर जो मन में आ रहा था वही कर किए जा रहे थे। बारह नंबर की बात से आगे हम लोग तेरह से लेकर पंद्रह तक देखेंगे। तेरह से पंद्रह में कह रहा है, आइए देखते हैं तेरह नंबर प्रश्न जो है वो कह रहा है कि फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है। याद रखिएगा फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा ये आंसर होगा रूसो को। रूसो जो थे उनको हम लोग फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है फ्रांस ने मानव और नागरिक अधिकारों की घोषणा किस सभा में की? तो संविधान सभा जो था उसी में फ्रांस ने मानव और नागरिक अधिकारों की घोषणा की थी। लास्ट प्रश्न इधर का पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है फ्रांस में सामंतवाद का अंत कब हुआ? तो याद रखिएगा चार अगस्त सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस में सामंतवाद का क्या हो गया था, अंत हो गया था। तो ये पंद्रह क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग उसके आगे देखेंगे पंद्रह से आगे, तो आ जाइए दूसरे पार्ट की तरफ आपको ले चलते हैं। एक सेकेंड लगेगा, पेपर को थोड़ा सा जूमिंग कर लेते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ सके। चलिए अब यहाँ पे, हाँ अब हो गया, हाँ बीस तक हो जाएगा अब क्लियर। आइए अब देखते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सोलह नंबर क्वेश्चन जो कह रहा है कि फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्व्यवस्था वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी? तो बुर्बो वंश जो था उसकी पुनः व्यवस्था की गई थी। याद रखिएगा बुर्बो वंश की स्थापना वियना सम्मेलन के बाद से किया गया था। यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है? तो यूनान को, याद रखिएगा यूरोपीय सभ्यता का पालना कहा जाता है। किसको? यूनान को यूरोपीय सभ्यता का पालना कहा जाता है। यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तो तुर्की को। यूरोप का मरीज किसको कहा जाता है? तुर्की को। याद रखिएगा यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तो तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? तो याद रखिएगा यूनान का, यूरोप वासियों के लिए यूनान का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत बना रहा। अगला प्रश्न जो है वो कह रहा है यूरोपीय राष्ट्रवाद से प्रभावित होकर किस भारतीय शासक जैकोबिन क्लब की स्थापना की थी? तो याद रखिएगा टीपू सुल्तान जो थे ना, ये भारतीय शासक थे जिन्होंने यूरोपीय राष्ट्रवाद से प्रभावित होकर जैकोबिन क्लब की स्थापना की थी। तो याद रखिएगा टीपू सुल्तान जो होगा इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न की तरफ अब हम लोग बढ़ेंगे। आइए 21 नंबर से लेकर अब हम लोग 26 तक करेंगे। चलिए 21 से लेकर 26 तक प्रश्न जो होगा वो एक बार में हम लोग कंप्लीट करेंगे। आ जाइए, कह रहा है कि बिस्मार्क क्या था? तो याद रखिएगा बिस्मार्क जो था वो कूटनीतिज्ञ था। कूटनीतिज्ञ था कौन? बिस्मार्क। याद रखिएगा बिस्मार्क जो था वो क्या था? कूटनीतिज्ञ था। नेक्स्ट प्रश्न है, बिस्मार्क प्रसा का चांसलर कब नियुक्त हुआ? तो याद रखिएगा अठारह ईस्वी में बिस्मार्क जो था वो प्रसा का चांसलर बना था। बिस्मार्क किस विद्वान की विचारधारा से प्रभावित था? तो हीगल नामक, याद रखिएगा, एक विद्वान थे। हीगल नामक एक साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक थे या विद्वान थे, जिनकी विचारधारा से बिस्मार्क जो था वो काफी ज्यादा प्रभावित था। अगला प्रश्न है, वियना कांग्रेस कब हुआ था? तो वियना कांग्रेस 1815 ईस्वी में हुआ था। याद रखिएगा वियना सम्मेलन कब हुआ? तो वियना सम्मेलन 1815 ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, वियना सम्मेलन का अध्यक्ष कौन था? तो याद रखिएगा वियना सम्मेलन का अध्यक्ष मेटरनिक था। मेटरनिक जो था वो वियना सम्मेलन का क्या था? अध्यक्ष था। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि विलियम प्रथम कहाँ का शासक था? तो विलियम शासक जो था, प्रथम जो था वो प्रसा का शासक था। याद रखिएगा क्वेश्चन है विलियम प्रथम कहाँ का शासक था? तो विलियम प्रथम जो था वो कहाँ का? तो याद रखिएगा प्रसा का शासक था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ अब हम लोग बढ़ेंगे। आ जाइए सत्ताईस नंबर से लेकर इकतीस नंबर तक करेंगे। आइए क्वेश्चन कर रहा है सत्ताईस नंबर, नेपोलियन कोड में कुल कितने कोड थे? तो याद रखिएगा नेपोलियन कोड में कुल मिलाकर पांच कोड थे। अब आपको याद करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आप वर्ड मीनिंग से भी याद कर लीजिएगा। नेपोलियन, देखिए नेपोलियन, तो नेपोलियन कितने वर्ड से? पांच वर्ड से बना है जी, तो तुरंत याद रखेगा कि नेपोलियन कोड में कितने कोड थे, तो पांच कोड थे। अगला प्रश्न कर रहा है नेपोलियन ने जर्मनी में किस संघ की स्थापना की? तो याद रखिएगा नेपोलियन ने जर्मनी में राइन संघ की स्थापना की थी, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही होगा। नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? तो नेपोलियन संहिता 1804 ईस्वी में लागू की गई थी। अगला प्रश्न है मेटरनिक क्या था? तो मेटरनिक जो था वो घोर प्रतिक्रियावादी था। याद रखिएगा मेटरनिक क्या था? तो मेटरनिक घोर प्रतिक्रियावादी था। मेटरनिक का पतन किस वर्ष हुआ था? तो मेटरनिक का पतन 1848 ईस्वी में हुआ था। क्लियर? चलिए यहां तक क्लियर हो चुका है। अब आगे बढ़ेंगे, 31 नंबर से हम लोग आगे प्रश्न करेंगे।
चलिए इकतीस नंबर से हम लोग आगे करेंगे, अब थोड़ा सा स्लो हो जाएगा। आइए देखते हैं बत्तीस नंबर प्रश्न की तरफ। मेटरनिक कौन था? तो मेटरनिक जो था ऑस्ट्रिया का चांसलर था। मेजिनी ने सन 1834 में किस संस्था का गठन किया? तो याद रखिएगा यंग यूरोप की। ये क्वेश्चन हम करवाए दिए हुए थे पहले ही कि जो मेजनी जो था यंग यूरोप की स्थापना किया था। मेजनी का संबंध किस संगठन से था? तो याद रखिए कार्बोनारी से। याद रखिएगा मेजनी का संबंध कार्बोनाम जो कार्बोनारी जो संगठन था उससे था। ज्वेलेराइन्स यहाँ पे आ गया है, देखिएगा क्वेश्चन, ज्वेलेराइन एक संस्था थी किसके? तो व्यापारियों की। याद रखिएगा ज्वेलेराइन एक संस्था थी किसकी? तो व्यापारियों की संस्था थी। अगला क्वेश्चन है जलविराइन की स्थापना किस राज्य ने की? तो याद रखिएगा प्रसा जो था उसने जलविराइन की स्थापना की थी। हंगरी की राजधानी कहाँ है? तो आप सबको मालूम है बुडापेस्ट जो है वो हंगरी की राजधानी है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। चलिए अड़तीस नंबर प्रश्न जो कह रहा है कि हंगरी की भाषा क्या थी? तो हंगरी की भाषा जो थी याद रखिएगा म्यांमार। थोड़ा सा इस क्वेश्चन को मिला लीजिएगा आप लोग, हमको इस पर डाउट लग रहा है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस पर एक बार मिला लीजिएगा। सभी लोग हमको इसको कमेंट्स करके बताइएगा कि हंगरी की भाषा क्या थी। सभी लोग कमेंट्स करके बता दीजिएगा हमको कि हंगरी की भाषा क्या थी, एक बार बुक में देख लीजिएगा, हमको इस पर डाउट लग रहा है। अगला प्रश्न जो है वो कह रहा है कि हंगरी में आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो याद रखिएगा हंगरी में आंदोलन का नेतृत्व जो था वो कोसुथ ने किया था। किसने किया था? कोसुथ ने। याद रखिएगा हंगरी में आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो हंगरी में आंदोलन जो था उसका नेतृत्व कोसुथ नामक व्यक्ति ने किया था। हनोई समझौता कब हुआ था? तो हनोई समझौता 1946 ईस्वी में हुआ था। याद रखिएगा हनोई समझौता कब हुआ था? तो 1946 में हनोई समझौता हुआ था। अगला प्रश्न जो है उसके तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न कर रहा है कि सेडोवा का युद्ध जो था उसमें किसकी पराजय हुई थी? तो याद रखिएगा सेडोवा का युद्ध में ऑस्ट्रिया की पराजय हो चुकी थी। याद रखिएगा सेडोवा के युद्ध में किसकी पराजय हुई थी? तो ऑस्ट्रिया की पराजय हो गई थी। अगला प्रश्न कर रहा है कि सेडोवा का युद्ध किनके मध्य हुआ था? तो ऑस्ट्रिया और प्रसा के बीच हुआ था। याद रखिएगा सेडोवा का जो युद्ध हुआ था अठारह ऑस्ट्रिया और प्रसा के बीच में। किसके बीच में? ऑस्ट्रिया और प्रसा के बीच में हुआ था। हारा कौन था? तो ऑस्ट्रिया जो था इस युद्ध में हार गया था। सीडान का युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? तो सीडान का युद्ध जो था ना वो याद रखिएगा प्रसा और फ्रांस के बीच लड़ा गया था। दो युद्ध की चर्चा हो रही है यहाँ पे, एक सीडान और एक सेडोवा। सेडोवा कहेगा तो याद रखिएगा कौन कौन? ऑस्ट्रिया और प्रसा। ऑस्ट्रिया और प्रसा। और सीडान कहेगा तो प्रसा और फ्रांस। याद रखिएगा प्रसा और फ्रांस जो था उनके बीच में सीडान का युद्ध हुआ था।
आगे बढ़ेंगे हम लोग तैतालीस नंबर से आगे की तरफ, चलिए आ जाइए। चौवालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो जर्मनी का एकीकरण जो था 1871 ईस्वी में पूरा हो चुका था। जर्मनी राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? तो नेपोलियन बोनापार्ट जो था उसने जर्मनी राइन राज्य का निर्माण किया था। यूनान के स्वतंत्रता संग्राम में किसकी पराजय हुई थी? तो तुर्की की क्या हो चुकी थी? पराजय हो चुकी थी। यूनान के स्वतंत्रता संग्राम में याद रखिएगा तुर्की की पराजय हुई थी। अगला प्रश्न जो है वो हम लोग से पूछ रहा है कि क्रीमिया, याद रखिएगा क्रीमिया युद्ध कब हुआ था? तो क्रीमिया युद्ध अठारह से लेकर अठारह ईस्वी के बीच में हुआ था। याद रखिएगा क्रीमिया युद्ध कब हुआ था? तो अठारह से लेकर अठारह के बीच में क्रीमिया का युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कार्बोनारी की स्थापना कब हुई थी? तो कार्बोनारी की स्थापना 1810 ईस्वी में हुई थी। कार्बोनारी की स्थापना कब हुई थी? 1810 ईस्वी में। अगला प्रश्न जो है कह रहे कि काउंट काउर को विक्टर इमैनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया था? तो प्रधानमंत्री के पद पर, याद रखिएगा प्रधानमंत्री का जो पद था उस पर काउंट कावूर को विक्टर इमैनुअल ने उसको क्या किया था? नियुक्त करने का काम किया था। अगला प्रश्न जो है वो 50 नंबर आ जाइए, कह रहा है कि राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म किस घटना से माना जाता है? तो फ्रांस की जो क्रांति हुई थी इसी घटना को राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म माना जाता है। तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा? फ्रांस की क्रांति। तो ये था इधर का 50 प्रश्न, और इधर हम लोग और जितने क्वेश्चन बच गए हैं लगभग 20 प्रश्न और बच गया है। तो आइए बीसों प्रश्न को हम लोग जल्दी जल्दी कंप्लीट करते हैं। देखिए इक्यावन नंबर जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया? तो याद रखिएगा बिस्मार्क जो था उसने लौह एवं याद रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किया था। अगला क्वेश्चन है लाल कुर्ती का गठन किसने किया था? तो लाल कुर्ती का गठन गैरीबाल्डी ने किया था। याद रखिएगा लाल कुर्ती का गठन किसने किया था? तो गैरीबाल्डी जो था उसने लाल कुर्ती का गठन किया था। अगला क्वेश्चन है फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? तो 1871 में। याद रखिएगा फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? तो 1871 में फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी। अगला प्रश्न है वर्साय की संधि कब हुई थी? तो 1919 में। याद रखिएगा वर्साय की संधि कब हुई थी? तो 1919 में। अच्छा आपसे एक प्रश्न है, आप लोग जरा बताइएगा हमको कि भारत में 1919 में, भारत में 1919 में एक घटना घटी थी जो बहुत ही ज्यादा प्रचलित है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से रिलेटेड है कि 1919 में कौन सी घटना घटी थी आपको बताना है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। 55 नंबर से हम लोग देखेंगे आगे के प्रश्न। 55 नंबर से लेकर हम लोग 60 नंबर तक प्रश्न देखेंगे। चलिए पचपन नंबर प्रश्न कर रहा है कि मारियान किस देश के राष्ट्रवाद का प्रतीक था? तो मारियान जो था वो फ्रांस के राष्ट्रवाद का प्रतीक था। इंग्लैंड का कौन कवि यूनानियों की स्वतंत्रता के लिए यूनान में ही शहीद हो गया? तो याद रखिएगा option number B Lord Byron जो थे, इन्होंने इंग्लैंड का ये कवि थे जिन्होंने यूनानियों के लिए, याद रखिएगा, उन्हीं के स्वतंत्रता संग्राम में शहीद हो गए थे। अगला प्रश्न है, गैरीवाल्डी पेशे से क्या था? तो गैरीवाल्डी पेशे का, गैरीवाल्डी एक पेशे से क्या था? नाविक था। चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ संपन्न हुआ था? तो चार्टिस्ट आंदोलन इंग्लैंड में संपन्न हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न आ जाइए, बड़ा इंपॉर्टेंट है, वार एंड पीस की रचना के बारे में पूछ रहा है कि वार एंड पीस जो थी, याद रखिएगा किसकी रचना है? तो लियो टॉलस्टॉय। याद रखिएगा वार एंड पीस के लेखक कौन है? तो लियो टॉलस्टॉय जो हैं वो वार एंड पीस के लेखक हैं। किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? तो याद रखिएगा सेडान का जो युद्ध हुआ था उसी युद्ध के बाद से जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ था। अगला प्रश्न जो है वो है किस युद्ध के बाद इटली का एकीकरण पूरा हुआ था? तो सीडान के युद्ध के बाद इटली का एकीकरण पूरा हुआ था। तो दोनों में याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जर्मनी का जब पूछेगा तो सेडान और इटली का जब पूछेगा तो सीडान, दोनों में थोड़ा सा एकदम सिमिलरिटी है, इसलिए ध्यान देकर यहाँ पे आंसर टिक कीजिएगा। अगला प्रश्न कर रहा है कि किस संधि द्वारा जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? तो याद रखिएगा फ्रैंकफर्ट की संधि जो थी, इसी संधि के द्वारा जर्मनी का क्या हुआ था, एकीकरण पूरा किया गया था। तो अब उसके आगे आएंगे हम लोग करेंगे। देखिए तिरसठ नंबर प्रश्न पे आ चुके हैं। तिरसठ नंबर प्रश्न कह रहा है किसने कहा था फ्रांस जब छींकता है तो बाकी यूरोपियों को सर्दी जुकाम हो जाता है? तो याद रखिएगा ये वाक्य जो है वो मेटरनिक का है। मेटरनिक नहीं कहा था कि फ्रांस जब छींकता है तो बाकी यूरोपों को, यूरोपियों को याद रखिए सर्दी जुकाम हो जाता है। अगला प्रश्न है किसने अपने कूटनीति के बल पर इटली की समस्या को संपूर्ण यूरोप की समस्या बना दिया था? तो याद रखिए काउंट काउर ने इटली की समस्या को अपनी कूटनीति के बल पर पूरे यूरोप की समस्या बना दिया था। नेक्स्ट प्रश्न, सन 1870 में फ्रांस और प्रसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा सीडान में। कहाँ हुआ था? सीडान में ये युद्ध हुआ था। अठारह ईस्वी की एड्रियानोपुल की संधि किस देश के बीच हुई थी? तो तुर्की और रूस के बीच में एड्रियानोपुल की संधि हुई थी। इस चीज को याद रखिएगा, एड्रियानोपुल की संधि किनके बीच हुई थी? तो तुर्की और रूस के बीच हुई थी। अगला और लास्ट प्रश्न आज का रहेगा, तो आ जाइए लास्ट प्रश्न कर लेते हैं। मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा इसमें से कोई नहीं याद होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब आइए, ये आज का सेशन था जिसमें हम लोग 67 प्रश्न किए, ऑब्जेक्टिव 67 था।
उम्मीद करते हैं कि अगर आप ये सेशन कम से कम दो बार देख जाइएगा, याद रखिएगा कम से कम आपको ये सेशन कितने बार देखना है, दो बार ये सेशन को देख जाना है। जैसे ही आप इसको दो बार देखिएगा ना, ये सारे प्रश्न आपको याद हो जाएंगे और सारा प्रश्न जब याद हो जाएगा तो फिर हम समझेंगे कि मेरा ये क्लास कराना सफल रहा, क्योंकि मेरा मेन उद्देश्य है कि आप लोग को ये सारा ऑब्जेक्टिव याद हो जाए। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा, साथ ही साथ जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।